नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में हम बताएंगे कि आप घर बैठे यूको बैंक का नेट बैंकिंग एक्टिवेट कर पाएंगे। तो उसके लिए आपके पास एक बैंक अकाउंट होना चाहिए, यूको बैंक का एटीएम कार्ड अपने पास होना चाहिए और एक Mobile नंबर जो बैंक से लिंक है वो अपने पास रखें। इतना सारा चीज़ अगर आपके पास है तो आप नेट बैंकिंग घर बैठे यूज कर पाएंगे, एक्टिवेट कर पाएंगे। तो हम आपको इस वीडियो में आपको बताएंगे किस तरह से आप नेट बैंकिंग एक्टिवेट करेंगे। इससे पहले आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिखाई पड़ रहा है, उसे आप दबा के सब्सक्राइब कर ले ताकि आपको इसी तरह का वीडियो मिलेगा।
प्रेस करें सब्सक्राइब बटन और वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन दबाइए और ये बिल्कुल फ्री है।
दोस्तों सबसे पहले गूगल पे जाएंगे और वहाँ पर टाइप करेंगे UCO bank net banking registration. उसके बाद देखें आपको यूको बैंक रजिस्टर पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर देखिए आपको इंटरनेट बैंकिंग एक्टिवेट करने के लिए ई बैंकिंग रजिस्टर पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर देखिए अकाउंट नंबर आपको डालना है, जो आपके पासबुक में जो अकाउंट नंबर है उसे आपको यहाँ पर डाल देना है। उसके नीचे आपको लास्ट फाइव ट्रांजैक्शन जो आपने किया है उसे डाल देना है, डेबिट किया है या क्रेडिट, वो ऑप्शन आप सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद I agree पे क्लिक करके सबमिट कर देंगे। तो देखिए आपका ओटीपी जाएगा, वन टाइम पासवर्ड आपके Mobile जो रजिस्टर Mobile नंबर है, जो अकाउंट से लिंक है, उस नंबर पे एक ओटीपी जाएगा। तो ओटीपी को यहाँ पर डाल देना है। उसके बाद कंफर्म पे क्लिक कर देंगे। डेबिट कार्ड यानी कि एटीएम कार्ड अगर है तो एटीएम कार्ड का नंबर आपको यहाँ पर डालना है, एटीएम कार्ड का पिन डालना है और एटीएम कार्ड का एक्सपायरी डेट, ये सारा डिटेल आपको यहाँ पर डाल देना है। तो चलिए यहाँ पर डाल देते हैं। देखिए पिन नंबर टाइप करने के लिए एटीएम पिन यहाँ इसको आप क्लिक करेंगे और यहाँ से आप टाइप कर सकते हैं एटीएम पिन। डन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर एक्सपायरी डेट आपको सिलेक्ट कर देना है।
सारा डिटेल भर के सबमिट कर देंगे। उसके बाद देखिए आपको लॉगिन पासवर्ड और रीटाइप लॉगिन पासवर्ड और ट्रांजैक्शन पासवर्ड और रीटाइप ट्रांजैक्शन पासवर्ड आपको बनाना है। तो दोस्तों पासवर्ड आप ऐसा बनाएं कि कम से कम मिनिमम छः कैरेक्टर का होना चाहिए और आपको पासवर्ड में कैपिटल अक्षर, स्मॉल अक्षर और स्पेशल कैरेक्टर और न्यूमरिक भी रहना चाहिए। ये सब सारा चीज़ मिला के आपको बनाना है पासवर्ड। तो दोस्तों जैसा कि हम पासवर्ड बना रहे हैं, इसमें आपको दो अलग-अलग पासवर्ड बनाना पड़ता है। एक लॉगिन पासवर्ड रहेगा और एक ट्रांजैक्शन पासवर्ड। उसके नीचे आपको ईमेल आईडी डाल देना है। और ओके पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पर देखिए आपको दिखाया जा रहा है your registration for UCO e banking is successfully. User ID यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है और बोला जा रहा है दो वर्किंग डे यानी कि टू वर्किंग डे में आपका एक्टिवेट होगा। तो चलिए दो दिन के बाद हम फिर से एक्टिवेट करते हैं। तो दो दिन जैसे ही मेरा होता है उसके बाद हम फिर से लॉगिन करेंगे और देखेंगे एक्टिवेट होता है या नहीं। तो चलिए हम फिर से जाते हैं गूगल पे और यहाँ पर टाइप करेंगे UCO net banking, UCO bank net banking. उसके बाद देखिए रिटेल यूजर यूको बैंक, यहाँ पर हम क्लिक कर देंगे। उसके बाद देखिए हम पर जो यूज़र आईडी जो बना हुआ था उसको यहाँ पर टाइप कर देंगे। और लॉगिन पे क्लिक कर देंगे।
देखिए उसके बाद यहाँ पर पासवर्ड डालना है। जो पासवर्ड हमने बनाया था लॉगिन पासवर्ड, उसी को यहाँ पर टाइप कर देंगे और लॉगिन पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद देखिए आपको स्क्रॉल डाउन करना होगा, आपको सबसे नीचे आना है और यहाँ पर एग्री पे क्लिक कर देना है। तो देखिए यहाँ पर आपको यूज़र आईडी दिखाई पड़ रहा है। यहाँ पर आपको नया यूज़र आईडी आप बना सकते हैं। तो चलिए नया यूज़र आईडी यहाँ पर बनाते हैं और उसे आपको चेक एबिलिटी पे चेक करना है। तो देखिए यूज़र आईडी आपका कंट्री अवेलेबल यानी कि अवेलेबल बता रहा है, यानी कि यूज़र आईडी अब ठीक है। तो दोस्तों इसमें आपको करेंट लॉगिन पासवर्ड डालना है, एक नया पासवर्ड बना लेना है और उसे कंफर्म कर देना है। उसी तरह ट्रांजैक्शन पासवर्ड में भी आपको एक करंट पास पासवर्ड यानी कि जो पुराना पासवर्ड जो जनरेट किए थे उसे डाल देना है और नया ट्रांजैक्शन पासवर्ड बना लेना है। यानी कि जो पहले का यूज़र आईडी और लॉगिन पासवर्ड और ट्रांजैक्शन पासवर्ड है वो सभी को आप यहाँ पर आप चेंज कर लेंगे, आप नया से बना लेंगे। उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे, कंफर्म कर देंगे। यहाँ पर देखिए your user ID and password has been change successfully, यानी चेंज हो चुका है। Your user ID इतना आपका सारा चीज़ दिखाई दे रहा है। अब देखिए आपको यहाँ पर लॉगिन भी कर सकते हैं। तो चलिए हम क्लिक here पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर देखिए जो हमने अभी नया आईडी बनाया है यूज़र आईडी, वो यूज़र आईडी को यहाँ पर डाल देते हैं और लॉगिन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद देखिए पासवर्ड, जो हमने नया पासवर्ड अभी बनाया है उसे यहाँ पर डाल देते हैं।
और लॉगिन पे क्लिक करेंगे। तो देखिए यहाँ पर इस तरह से मेरा नेट बैंकिंग ओपन हो गया सक्सेसफुली। यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर कुछ दिया गया है कि आप पासवर्ड को अब तीन सौ चौंसठ डेज में आप इसे बदल सकते हैं, एक्सपायर हो जाएगा आपको तीन सौ चौंसठ दिन में ट्रांजैक्शन पासवर्ड, लॉगिन पासवर्ड, तो आप इससे पहले ही आप अपना चेंज करके रख लेंगे। तो दोस्तों इस तरह से आप अपना नेट बैंकिंग ओपन कर पाएंगे यूको बैंक का। आगे के वीडियो में हम बताएंगे कि आप कैसे मनी ट्रांसफ़र करेंगे, कैसे आप बेनिफिशरी को ऐड करेंगे, और भी बहुत जानकारी आपको अगले वीडियो में मिलेगा। अगले वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दे। तो दोस्तों शेयर करते करने के साथ सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि आपको हमेशा नए नए वीडियो मिलते रहेगा। आप बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा जैसे ही हम नेक्स्ट वीडियो बनाएंगे। तो थैंक यू.